नमस्ते दोस्तों, आज हम soya kheema sandwich बनाएँगे और ये खाने में बहुत ही टेस्टी होता है और बहुत जल्दी बन जाता है। और ये सैंडविच छोटे से बड़े सबको ही बहुत पसंद आता है। ये सैंडविच बहुत हेल्दी होता है। और मैंने ये कीमा कैसे बनाई है, ये video यूट्यूब में है, आप चाहो तो चेक कर सकते हो। और ये स्वादिष्ट सैंडविच कैसे बनाई तो आइए देख लेते हैं। तो मैं यहाँ चार ब्राउन ब्रेड ले लिया। अब एक एक करके ब्रेड को लूँगी और टू टीस्पून करके टोमेटो केचप लगाऊँगी। चारों ब्रेड में टोमेटो केचप लगाने के बाद सोया कीमा को ले लिया। अब उसको डालना है ब्रेड के ऊपर। पहले दोनों ब्रेड के ऊपर सोया कीमा को डाल देंगे। कीमा डालने के बाद दो दो करके खीरा को डालना है और मैंने यहाँ प्याज को गोल करके कट के रख दिया, उसको खीरा के ऊपर डाल देंगे। और मैं यहाँ मस्टर्ड सॉस यूज़ करूँगी। मस्टर्ड सॉस देने से ये सैंडविच खाने में बहुत ही अच्छा लगता है, एक अलग ही टेस्ट होता है इसमें। हाफ़ टी स्पून करके मस्टर्ड सॉस डाल दिया और दूसरा ब्रेड से प्रेस करके लगा दिया। हाफ़ टू टीस्पून वाइट ऑयल दिया। गैस को इस टाइम मीडियम फ्लेम में थोड़ा सा गर्म करने के बाद जैसे ही तेल गर्म हो जाए, इसका एकदम धीमा कर देंगे आँच और ब्रेड को रख देंगे। धीमी आँच में ही पकाना है ब्रेड को। जैसे एक तरफ क्रिस्पी हो जाए फिर दूसरी तरफ कर लेंगे। एक ही तरीके से दूसरा ब्रेड को भी एक तरफ हो जाने के बाद दूसरी तरफ करना है। तो मेरा ये soya kheema sandwich बनके तैयार हो गया है और ये बहुत ही चटपटा और खाने में बहुत अच्छा लगता है। आप भी इसी तरीके से एक बार ट्राई करके देखिएगा, बहुत अच्छा लगेगा। तो दोस्तों, मेरा ये video कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर मेरा ये video पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलना। बाय।